जब ये कहा जाता था ये फूल पत्ती खा के कोई इलाज होता है, रेक्रोसिन, टेरामाइसिन, मेटासिन खाओ, आधुनिक बनो, नई नई मेडिसिन खाओ। आज 50 साल के अंदर हम आ गए go back to herbal medicine. तो भाई तब सही थी साइंस या अब सही है? हम तो तब भी वही थे, आज भी वही हैं, आप बदल गए हैं और इस बदलाव को अब हमें विश्व को स्वीकार करवाने की आवश्यकता है, बजाय इसके कि हम उनके हिसाब से अपनी व्याख्या करने का प्रयास करें। अब मैं एक, एक अन्य उदाहरण आपके ध्यान में डालना चाहूंगा औषधियों के बारे में। तो जैसा हमारे कई सम्मानित वक्ताओं ने बताया, बहुत से उदाहरण उपलब्ध हैं चरक से लेके और धन्वंतरी जी तक, परंतु जिसको सबसे बड़ी उपलब्धि माना जाता है वेस्ट की, सर्जरी। सर्जरी का जितना डिटेल्ड आयुर्वेद में उपलब्ध है, सुश्रुत संहिता में 180 चैप्टर हैं, 1100 डिजीजेस हैं, 121 इंस्ट्रूमेंट्स हैं, 650 मेडिसिन्स हैं, जिनमें एनिमल, प्लांट और केमिकल सारे सोर्सेस से हैं, और 300 से ऊपर प्रोसीजर्स हैं। और इतना ही नहीं, शायद कुछ लोगों को सुनने में अटपटा लगे, परंतु हड़प्पा सिविलाइजेशन, जिसे आज हम सिंधु सारस्वत सभ्यता कहते हैं, उसके एक्सकेवेशन में सर जॉन मार्शल ने, जो ब्रिटिश टाइम में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के चीफ थे, उन्होंने अपनी बुक जिसमें उन्होंने तक्षशिला के एक्सकेवेशन का जिक्र किया है, पेज नंबर 210 पे उन्होंने लिखा है कि surgical instruments of Harappa civilization second millennium से अवेलेबल है। और आज भी पाकिस्तान के पंजाब प्रोविंस के म्यूजियम में आप जाइए तो पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व के सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट रखे हैं। और पूर्व लोकसभा अध्यक्ष मीरा कुमार जी जब गई थी तो 2012 में उनके अखबारों ने इसको रिपोर्ट भी किया था। ये तो मैं सिर्फ ये कहने का प्रयास कर रहा हूं कि जो सर्जरी जिसको बहुत बड़ा अचीवमेंट माना जाता है, एक तथ्य और आपके माध्यम से सदन के समक्ष रखना चाहूंगा कि लोग कहते हैं प्लास्टिक सर्जरी, लंदन से निकलने वाली एक बड़ी फेमस मैगजीन जिसका नाम था the gentleman, सत्रह सौ चौरानबे में, उसमें दो डॉक्टर्स थॉमस क्रूजो और जेम्स पेंडिल ने बाकायदा एक आर्टिकल लिखा। उसमें क्या लिखा कि भारत के पुणे में, यह लंदन में छपी हुई मैगजीन है 1794, और वो लिख रहे हैं भारत के पुणे में 1793 में एक व्यक्ति की नाक कट गई थी और उस नाक को जोड़ने की प्रक्रिया उन्होंने देखी आयुर्वेदिक सिस्टम से, and that was successfully done. ये उन्होंने रिसर्च पेपर पब्लिश किया। और मजेदार बात यह है कि उन्होंने यह लिखा कि पुणे में जो नाक जोड़ने वाले थे वो कौन थे, कोई बहुत पढ़े लिखे एलिटिस्ट हाई क्लास के नहीं थे। उन्होंने लिखा वो कुम्हार जाति के व्यक्ति थे, जो आज की डेट में ओबीसी में आते हैं। तो यह दर्शाता है कि जिसे हम अपना एडवांस सोर्स ऑफ नॉलेज था, हम कहीं ना कहीं किसी ना किसी कारण से उसे पीछे छोड़ते चले गए। और सिर्फ यह भी एक कहना चाहूंगा, आयुर्वेद कोई सेपरेट सब्जेक्ट नहीं था जिसको वो मेडिसिन साइंस से क्रिएट कर, रिलेट करते हैं।
Ayurveda जैसे हमारे यहाँ जूलॉजी, बॉटनी, केमिस्ट्री एक सीक्वेंस है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ एक सब्जेक्ट का ग्रुप है, वैसे ही तीन सब्जेक्टों के ग्रुप में से एक आयुर्वेद था जो बड़ा व्यवस्थित ब्रांच ऑफ नॉलेज था, वो था कृषि, पाकशास्त्र और आयुर्वेद। कृषि मीन्स how to grow, पाकशास्त्र means how to cook and Ayurveda means how to get the medicinal values. और उन सारी वैल्यूज को हम अच्छी तरीके से समझें और यदि हम उन चीजों को समझ पाए तो आज एक और चीज में हमें बहुत लाभ मिलेगी। इस स्ट्रक्चर मैकेनिज्म जो सरकार लाई है, आज इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को लेकर बहुत सारे विवाद हैं। यदि यह आयुर्वेद के ग्रंथ हमारे प्रभावी स्थिति में थे, उन्होंने हमें नीम के पेटेंट से, हल्दी के पेटेंट से, तुलसी के पेटेंट में मदद की, मगर आज तक भारत सिर्फ प्रतिक्रियात्मक रहा कि जब दूसरे ने पेटेंट कराया तब हम जाकर खड़े हुए, नहीं जी ये तो हमारा है। यदि हम यह प्रभावी मैकेनिज्म जो सरकार ने बनाया है, इसके द्वारा हम अब प्रोएक्टिव होकर कह सकते हैं कि ये सारे पेटेंट्स हमारे हैं, तो ट्रेड रिलेटेड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी में भी आप समझ लीजिए इसका एक बहुत अच्छा लाभ हमें फ्यूचर में मिलने वाला है।
हर्ब्स के साथ यही हो रहा है।
और अंत में मैं ये कहना चाहूंगा कि बहुत सी ऐसी,
बोलो बोलो।
बहुत सी ऐसी दवाएं हैं जिसकी तरफ अगर हम ध्यान दें तो अगर हम केवल उनका साइंटिफिक नाम पढ़ लें तो हमें बहुत कुछ आसानी से समझ में आ जाता है।
चाइना ले जाओ।
जैसे हृदय के लिए अर्जुन होता है, आप अर्जुनारिष्ट और अर्जुनासव आपने सुना होगा। यदि आपने केवल उसकी बोतल देख ली हो तो उसकी बोतल पे उसका साइंटिफिक नाम क्या लिखा है? टर्मिनेलिया अर्जुना। वो हार्ट के लिए प्रूवन है and the name is Terminalia arjuna. तो ये अपने आप में इस बात को दर्शाता है कि जो हम कह रहे थे, अब छोटी सी बात, कॉमन भाषा में तुलसी के लिए होली बेसिल शब्द प्रयोग होता है। अब होली शब्द तो अंग्रेजी ने दिया है ना, हमने तो नहीं दिया है, फिर भी कहीं ना कहीं यह स्वीकारोक्ति है कि इसके अंदर कुछ महत्वपूर्ण चीज है। उदाहरण के लिए जिन जिन वनस्पतियों को हमारे यहां स्वास्थ्य की दृष्टि से और पूजा की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण माना गया, पीपल का वृक्ष, पीपल के वृक्ष को होली फिग कहते हैं, मगर उसका साइंटिफिक नाम क्या है? फिकियस रेलिजियोसा। रिलीजन है साहब उसमें, वो बता रहा है फिकियस रेलिजियोसा, यानी वो मान रहे हैं कि ये धार्मिक दृष्टि से पवित्र माने जाने वाला ये जो पौधा है, ये जो पेड़ है, इसके अंदर बहुत सारे मेडिसिनल गुण हैं। तो अंत में सिर्फ ये कहना चाहूंगा कि देखिए, इसमें गर्व करने की आवश्यकता है, सिर्फ इसीलिए नहीं कि यह आयु का विज्ञान है। कल, अ, विनय सहस्रबुद्धे जी ने हम लोगों की तरफ से जब शुरुआत करते हुए कहा था तो उन्होंने एक बात कही थी ना, गर्व से कहो हम हैं, किसी दूसरी चीज के लिए कहा था वो मत कहिए, क्योंकि जब कहा जाए गर्व से कहो हिंदू हैं तो वो ठीक नहीं लगता, इसलिए कहो गर्व से कहो हैं। मगर मैं कहना चाहूंगा आयुर्वेद अथर्ववेद का हिस्सा है, and Atharvaveda is a religious text. Nowhere in the world you can find medical science as a part of the religious text.
Nowhere you can find mathematics as a part of religious text. इसलिए मैं कहना चाहूंगा, ये जो हमारा ज्ञान है ये सिर्फ भारत के लिए नहीं, गरीबों के लिए नहीं, सबसे एडवांस लेवल पे जो लोग बैठे हैं उनके लिए भी उतना ही प्रभावी है और ये पूरे विश्व को आगे ले जाने की क्षमता रखता है। अमेरिकन काउंसिल ऑफ जो सर्जन्स हैं उन्होंने सुश्रुत को सर्जरी का जनक माना है। मेलबर्न में, अमेरिका में क्या माना जा रहा है वो सबको पता है। यह पंक्ति कह के बात समाप्त करूंगा कि जो अटल जी ने कहा था, मेरे वेदों की ज्योति अमर, मेरे वेदों का ज्ञान अमर, मानव का के मन का अंधकार क्या कभी सामने सका ठहर, मेरे स्वर नभ में गहर गहर, सागर के जल में छहर छहर, इस कोने से उस कोने तक कर सकते जगती सौरभ में। आगे विनम्रता से साथ कहूंगा, हिंदू तन मन हिंदू जीवन, रग रग हिंदू मेरा परिचय, यही जीवन शैली है। धन्यवाद।